माँ सर्वेश्वरी तुम पाही माम शरणागतम। नमस्कार मित्रों, मैं पंडित devesh panda, ज्योतिषाचार्य, तंत्र विशेषज्ञ। मित्रों, आज आपको मैं बताने वाला हूं कि घर में जो मछली अपन पालते हैं aquarium में, उसके क्या फायदे अपने को जीवन काल में मिलते हैं और हमें मछली क्यों पालना चाहिए और क्यों नहीं पालना चाहिए, इस विषय में मैं आपको विस्तृत जानकारी देना दूंगा आज, तो बने रहिए। इससे पहले हमेशा की तरह एक प्रेम भरा आपसे निवेदन करना चाहूंगा, अभी तक आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में एक बेल आइकॉन का बटन है, उसको भी टच कर दें, जिससे मेरे वीडियो जो मैं रेगुलर बना रहा हूं आपको नियमित मिलते रहें समय पे। अब मैं आगे बढ़ता हूं, आपको बताता हूं मित्रों कि हमें मछली घर में क्यों पालना चाहिए। अक्सर लोग पालते हैं, उनको मालूम नहीं रहता, शौक से पाल लेते हैं, लेकिन इसके बहुत सारे अच्छे फायदे भी हैं जीवन काल में। बहुत शुभ फायदे देती है मछली यदि आप अपने घर में पालें। लेकिन इसके पालने के कुछ तरीके हैं और इन तरीकों के साथ ये हमारे जीवन काल में क्या लाभ प्रदान करती है, ये भी आपको जानना बहुत जरूरी है। सबसे पहले तो आप जब भी मछली पालें, नौ मछली पालें, जिसमें सात जो मछली होंगी वो कलरफुल होंगी और दो ब्लैक होगी। इसका जो तात्पर्य है नौ मछली का, वो नौ ग्रहों से होता है। सात जो मछली है वो सात ग्रहों को रिप्रेजेंट करती है, जो दो मछली काली बोला हूं वो राहु और केतु को रिप्रेजेंट करती है। मछली जब भी पालें, नौ पालें, पांच या सात ना पालें, नौ पालें, और इसे हमेशा अपने घर के साउथ वेस्ट कोने में रखें। ऐसा करने से घर के बहुत सारे वास्तु दोष, आपके घर में जितने भी वास्तु दोष होंगे, बहुत कुछ अपने आप खत्म हो जाएंगे सिर्फ इतना करने से। अब मैं बताऊंगा कि मछली पालने से आपको क्या-क्या फायदे मिलते हैं। यदि आप घर में aquarium में मछली पालते हैं तो आपके घर में एक सकारात्मक ऊर्जा का वास बना रहेगा, आपको एक सकारात्मक फीलिंग में महसूस होती रहेगी। मछली जिन लोग पालते हैं अपने घर में, उन लोगों को बुरी नजर नहीं लगती, ऐसा माना गया है। यदि उस घर में कोई जादू टोना टोटका करेगा या कोई भी गलत प्रयोग करेगा तो आप देखेंगे आपकी मछली पे पहले उसका प्रतिक्रिया दिख जाएगी, स्वाभाविक उसकी मौत हो जाएगी। यदि आप aquarium में मछली पाले हैं और स्वाभाविक उसकी मौत हो रही है, कंटिन्यूएशन में आप देख रहे हैं जब भी मछली लाते हैं मर जाती है, तो ये समझ जाइए कि आपके ऊपर कोई ना कोई तंत्र मंत्र का प्रयोग हो रहा है या कोई आपसे ईर्ष्या कर रहा है बहुत ज्यादा और उसकी नजर आप पे लग रही है। मछलियां जो होती है बहुत ही सेंसिटिव होती हैं और ये आपकी बला को अपने ऊपर ले लेती है। यदि आप अपने घर पर रखें तो आपके ऊपर जो भी बला आने वाली है उसका संकेत ही आपको पहले ही दे देगी। यदि आप नौ मछली पाले हुए हैं और उसमें से दो मछली मर गई किसी कारणवश स्वाभाविक, स्वाभाविक रूप से, तो आप तुरंत उसको नौ वापस कर लीजिए। ऐसा नहीं कि सात बची हैं तो सात बचे रहने दीजिए, उसको वापस नौ कीजिए तो आपको उसका पूर्ण प्रभाव जीवन काल में मिलता रहेगा, सुप्रभाव। ये आपकी सकारात्मक ऊर्जा को बढ़ाएगी, आपकी सकारात्मक सोच को बढ़ाएगी। मछली को आप जब भी दाना देंगे, ये एक प्रकार का उपाय है जिसको आप रेगुलर करेंगे तो आपके ग्रहों संबंधी दोषों का निवारण अपने आप हो जाएगा। ग्रहों संबंधी दोषों का निवारण होगा तो आपकी बहुत सारी जो परेशानियाँ चल रही हैं जीवन काल में, उसका निवारण होने लगेगा। पैसे संबंधी यदि आप तंगी महसूस कर रहे हैं तो आप देखिएगा, ये नियमित उसको आप दाना देंगे तो वो तंगी से भी आपको मुक्ति मिल जाएगी। आपके आय के स्रोत अपने आप बढ़ने लगेंगे। मछली को देखने मात्र से एक मन में प्रसन्नता का वातावरण बन जाएगा, एक सकारात्मक ऊर्जा का संचार होने लगेगा, आप मानसिक खुशी महसूस करने लगेंगे। कहा जाता है कि aquarium घर में लगाने से यदि कोई मानसिक तनाव आपके घर में है तो वो खत्म हो जाता है। यदि आप मानसिक तनाव से ग्रसित हैं तो आप घर में aquarium रखिए और रोज उसे देखिए। आप देखिएगा धीरे धीरे आपका मानसिक तनाव खत्म होने लगेगा। रंग बिरंगी मछलियाँ जो होती हैं वो हमारे जीवन में अनेक रंगों को लेके आती है। अच्छे अनेक रंगों को लाना मतलब अनेक प्रकार की खुशियों को लाना अपने घर में। ये हमारे घर में बहुत सारी खुशियों को अपनी ओर खींचती हैं, तो इनके वास से हमारे जीवन में खुशहाली आती है। तो मछली को पालना हमारे लिए बहुत ही शुभ माना जाता है। यदि आप जीवन में बहुत सारी समस्याओं से ग्रसित हैं, घर में वास्तु दोष से ग्रसित है, क्योंकि समस्याओं का जो कारण होता है कहीं ना कहीं घर का वास्तु या ग्रहों दशा का बिगड़ने से आपके जीवन काल में समस्याओं का आगमन होता है। यदि आप बहुत ज़्यादा इनसे ग्रसित है, परेशान हैं, तो कुछ मत कीजिए, अपने घर में एक aquarium में मछली पाल लीजिए। आप देखिएगा बहुत सारी तकलीफों का निवारण अपने आप होने लगेगा। तो इसके साथ मैं यहीं आपसे विदा लेता हूँ। जय माता दी। नमस्कार मित्रों।